हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो ठंड इतनी गजब की है ना, मेरे हस्बैंड की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। दर्द इतना उनको है कि चलने में भी प्रॉब्लम जा रही है और उनकी बॉडी ना बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि कमज़ोर हो गई है, शायद इस वजह से उनको ठंड ज़्यादा लग रही है। तो ये कारपेटर ना मैंने लिया है, ख़रीदा है, क्योंकि नीचे भी ठंड थी, अभी हीटर इतनी जल्दी तो ले नहीं पाएँगे हम। तो मैं सोच रही हूँ कुछ ठंड से राहत मिलेगी। तो यहाँ पे मैं ना कारपेटर मैंने पूरे घर में तो बिछाया था, मुझे लगा इसी साइज़ का है, पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा है तो पैरों में फंस रहा था। तो मैं इसको ना टेबल हटा के और फिर यहाँ पे अच्छे से कारपेटर को बिछा दूँगी तो कुछ तो राहत मिलेगी। और जब वो टहलते हैं तो बहुत ज़्यादा ठंडा है इधर पे, इतनी ज़्यादा ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है सच में। धूप भी निकल रही है तो भी ठंड है, तो ज़्यादातर उनसे चला नहीं जा रहा है। तो मैंने कहा यहाँ पे ठीक रहेगा, कर दूँगी तो। तो टेबल अभी मैंने साइड में कर दिया था, ऐसे बिछा के देखा अच्छा भी नहीं लग रहा था और ऊपर नीचे कहीं यहाँ कहीं वहाँ भग रहा था। तो यही है, और पता नहीं कब तक ठंड है और कब तक हमें इससे जूझना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। और आग भी हम जलाते हैं तो कहते हैं कि मेरे हस्बैंड को धुआँ नुकसान करता है, उनको ज़्यादा मतलब ये सब चीज़ें नहीं होना चाहिए, तो फिर हम ज़्यादा आग भी नहीं जला सकते हैं। तो यही सब चीज़ है। और मैं कब ले पाती हूँ हीटर देखती हूँ फिर। तो फ़िलहाल के लिए मैंने ये ले लिया, करीब साढ़े तीन सौ रुपये का आया था ये भी। तो यहाँ पे मैं इसको बढ़िया से बिछा दूँगी। ये देखिए, और ये भी मैंने ना मीशो से मंगवाया है, क्योंकि यहाँ पे तो उससे ज़्यादा कॉस्टली था। मैं इसका कोई रिव्यू नहीं कर रही हूँ, कि मैंने अपने घर के लिए अपने पैसों से मंगवाया, ये बता दूँ। तो ये देखिए, ये अच्छा बिछ गया है और यहाँ पे बहुत सारा एक्स्ट्रा भी बच गया है। अभी पूरा अच्छे से बिछ जाएगा, उसके बाद फिर मैं आप लोगों से बताऊँगी। तो यही था। अब सोफ़ा उठाना था, मुझे ये लग रहा था सोफ़ा मैं कैसे उठाऊँ, सोफ़ा के नीचे कर दूँ। तो ये रहेगा कि दो तीन दिन में मैं उठा उठा के करती रहूँगी, है ना। अभी जब तक ठंड है जब तक तो हमें कुछ ना कुछ तो ये उपाय आजमाना ही पड़ेगा, कैसे भी करके। तो कल आपने देखा था उनको अभी भी ना ठीक नहीं लग रहा है। तो मेरा तो मैं बताऊँ, किसी काम में मेरा मन नहीं लगता है जब उनकी हालत ऐसी होती है। और जो मेरे हस्बैंड की हालत है ना, तो मुझे भी घबराहट हो जाती है उनको ये सब ऐसा सब देख के, क्योंकि उनको छोटी छोटी बातें ना बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत होती है। तो ये पूरा हमने इधर से बिछा दिया है, वो टेबल के पास से रहेगा। और क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा है तो बैठने उठने के लिए होगा। ये देखिए, ये तो ये इस तरीके बिछा दिया है।
तो देखिए, अभी हम सीधे आप लोगों से नाइट में मिल रहे हैं और सुबह मैंने, कल मैंने आपको भी बताया था कि ये हमने कालीन बिछ, बिछाया है और तब के बाद से मैं अभी मत करो ना, ये देखिए ऐसे डिस्टर्ब करता रहता है उनको, ये ऐसे मत करो ना, अभी देखो ये भी गिर गया था, इसको भी लग गया, ये आपको दिख रहा होगा ना सूजा सूजा, कहाँ से गिर गए, किसकी गलती की वजह से गिरे, किसी ने गिराया था?
हम्म।
हाँ? किसने गिराया था? अपने आप से गिरे, किसी ने गिराया था?
Up up.
हाँ अपने आप से गिर गया मैं राजा बेटा। तो सुनो, दर्द में आराम है अभी? हाँ? कल तो कल मैंने
तो है
Paga peta paga peta paga peta.
आपको बताया था, चुप चुप रहो। कल मैंने आपको बताया था, परसों बताया था सिकाई की।
Kopi ayah.
कल भी इनकी सिकाई से एक्चुअली हर दर्द की
हम्म,
Paga peta paga peta.
दर्द की चीज़ों में ना हम दर्द की दवा भी नहीं दे सकते।
Kata baba paga baba.
मत हल्ला करो। डॉक्टर से ही बात की तो वही उन्होंने डॉक्टर ने बताया कि आप सिकाई लीजिए और अगर असहने वाला दर्द हो तो आप दवाई खाइएगा। लहकते भी हैं क्या?
अब देखो पहले की बात अलग है।
हैं?
अब ऑपरेशन बहुत दर्द है है ना।
नहीं तो नहीं तो लहकते हैं क्या?
लोग बदल में लोग तो ऑपरेशन।
और भी ना सच में हमारे यहाँ इतना ज़्यादा ठंड मौसम हो गया है।
हम्म,
मैं जैसे भी होगा तो हीटर लेने की कोशिश करूँगी, रूम हीटर, है ना?
हम्म,
कितने तक का आता? हमें पता नहीं कि रूम हीटर कितने तक का आता है। मत करो ना पापा को दब्बू दुख रहा ना। तो रुको रुको रुको।
Body.
हाँ हाँ। तो रूम Heater लेने की कोशिश करेंगे अभी हम।
Guy. Body, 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 body.
और अभी हम क्या है कि नदी के किनारे इलाके में भी रहते हैं ना।
Body, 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 body.
मत करो। हमारे हमारे घर के पास नदी नदी किनारे, इसलिए और हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है।
और और बेटा
वहाँ पे अपेक्षा बहुत ज़्यादा ठंड
Paga peta.
बता कहाँ लग गई बता।
है सच में। कहते हैं कि इन सब इलाकों में ज़्यादा ठंड रहती है। सेम हमारे यहाँ पे झाड़,
हम्म,
Andi do video.
पेड़, कहना चाहिए
हम्म,
Andi do
पत्थर।
हाँ हाँ
video. Andi do video.
मत करो, पत्थर वगैरह
हाँ
Andi do video.
बहुत सारे।
क्या?
Andi do video.
हाँ हाँ
मत परेशान करो तो मत करो।
Andi do video, papa.
हाँ हाँ हाँ।
तो खैर ये मॉर्निंग का समय है और मेरी, मैंने इन लोगों को चाय नाश्ता तो करा दिया था और अब मैं चाय पी रही हूँ। तो यहाँ पे इनको मैंने जब चाय नाश्ता करा दिया तो मैंने कहा थोड़ा सा उठ जाओ तो अच्छा रहेगा कि मैं बिस्तर वगैरह झाड़ दूँ। उन्होंने मेडिसिन भी ले ली थी साथ ही। तो पानी की थैली भी हम ज़्यादा ज़्यादा कोई भी हम इलाज घर में नहीं कर सकते। डॉक्टर को फ़ोन किया था, डॉक्टर बोले कि अब हम भी क्या कर सकते हैं और ज़्यादा ही पेन किलर वगैरह कोई भी चीज़ का ना दर्द में नहीं खाना है। अब तो हम इतना ज़्यादा हो गए हैं ना कि मत पूछिए पेन किलर आप भी मत लीजिएगा, कोई भी किसी का भी दर्द हो।
तो इनसे ये देखिए चलते नहीं बन रहा था, वही मैं इनको उठा के साइड में कर रही थी। और यहाँ पे बिस्तर ठीक कर दूँगी तो वापस से ये आराम करेंगे, क्योंकि बाहर पूरा कोहरे का मौसम था। और अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो मेरी आवाज़ भी ऐसी लड़खड़ा रही है कि सच में बहुत ज़्यादा। तो मैंने गेट तो खोलती ही नहीं हूँ, पहली बात बता दूँ मैं। और स्वेटर मुझसे पहनी नहीं जाती, मुझे ना स्वेटर गड़ती सी है, अजीब सा लगता है, तो फिर मैं स्वेटर नहीं पहनती हूँ। बट हाँ, आपने कहा था हस्बैंड को टोपा वगैरह लगा के रखिएगा, तो मैं उनको टोपा तो लगा के रखती हूँ साथ में, और कुनकुना पानी भी देती हूँ पीने को। अभी वैसे भी बॉयल ही पीना है तो कुनकुना पानी देती हूँ पीने को। पर कितना भी हम बचाव करेंगे ना, जो ठंड का मौसम है बहुत गजब वाला है। तो <clears throat> मुझे लगता है कि जितने भी पेशेंट हैं ना, उनको ये सब सारी चीज़ों से बचना रहता है। ज़्यादा गर्मी भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठंड भी नहीं होना चाहिए, कोई इन्फेक्शन होने का बहुत ज़्यादा ख़तरा रहता है। और पहले से ही बॉडी वीक थी, ट्रांसप्लांट के बाद तो और ही है। जो आपको इनका दिखता है ना ऊपरी शरीर, वो इस वजह से दिखता है कि बस अंदर से पर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इसलिए उनको थोड़े थोड़े में बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगती है। तो यहाँ पे मैंने कहा कि चलो लेट जाओ, फिर मैं गद्दा कर देती हूँ। और क्या बोलूँ, नीचे बिछाया था तो बोल रहे थे हाँ आरती थोड़ा सा आराम, मतलब यहाँ वहाँ जैसे देव भी चलता है और मैं भी बिन मोज के मोजे के रहती हूँ तो थोड़ी तो राहत मिलेगी। और टेबल के ऊपर आपको दिख रहा है ना आसनी टाइप की, ये भी मैंने दो तीन मंगवा लिए थे बैठने उठने के लिए। पहले अच्छा पिछले साल जब हमारा ट्रांसप्लांट हुआ था ना, उस समय हमें इतनी ज़्यादा ठंड समझ में भी नहीं आई। मुझे लगता है अभी कुछ ज़्यादा हमें समझ में आ रही है, पर काम तो करना होगा और इनकी केयर भी मुझी को करना होगा, है ना। जैसे कि आपको पता है कि शुरू से लेके आप लोग जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, शुरू से लेके जुड़े हुए हैं कि उन्होंने देखा है कि मैंने क्या फ़ेस किया है और क्या फ़ेस कर रही हूँ। तो बस यही चाहूँगी यार कि जैसे भी हो और कोई भी तकलीफ़ हो, बस हंस के यूँ टालना है, क्योंकि इतने दुख और इतनी तकलीफ़ें झेल ली है ना कि अब लगता है कि ठीक है यार, कर लेंगे, हो जाएगा। इसी तरीके से मन में विचार आते हैं और आगे मैं अपना कदम बढ़ती जाती हूँ। आज का जैसे वैसे मेरा ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं होगा, तो आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको आज का अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल में नए हो सब्सक्राइब करना। उम्मीद करती हूँ कि आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करेंगे, कि आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं है। सच बताऊँ, आप बोलते हैं आप आरती आप बहुत हिम्मत वाली हो, पर आपकी आप ही मुझे हिम्मत देते हैं। आप बोलते तो सबसे पहले मैं यही कहूँगी कि आप अपना यूँ ही सपोर्ट बनाए रखिएगा आरती के ऊपर।
और मैं आपको अपनी रियल फैमिली मानती हूँ सच में, क्योंकि आप जानते हैं और मैं इसमें कोई भी कुछ भी ऐसा नहीं बोलती हूँ कि नहीं नहीं है, पर सच में आप मेरी रियल फैमिली हो। चलिए बाय बाय। अब अब हम कल नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे और आज का यहीं तक का था।